एवरीवन, मैं mahendra pandey आप लोगों का अपने YouTube channel Kcitallyspecialist में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मेरे द्वारा आप लोगों को Computer Basic कोर्सेज प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जिसमें मैं आप लोगों को अभी प्रैक्टिकल के क्लासेस प्रोवाइड कर रहा हूं, जिसमें मैं आप लोगों को नोटपैड की complete videos प्रोवाइड कर चुका हूं, पेंट का complete videos प्रोवाइड कर चुका हूं। आज का मेरा जो टॉपिक है WordPad. मैंने आप लोगों को इसके बारे में बताया था, चूँकि ये जो एप्लीकेशंस हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत हैं और एक बेसिक एप्लीकेशंस हैं। और आप लोगों को ये मालूम हो, ये मेरा जो कोर्स है बिगनर्स टू एडवांस है, तो बिगनर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इन क्लासेस को वो मिस ना करें, because इसमें मैं आप लोगों को कंप्लीट नॉलेज, डीपली नॉलेज दे रहा हूँ। जैसे आप कहीं भी जा कर के किसी भी इंस्टीट्यूशन में पढ़ाई करते हैं उस तरीके से आपको इसमें क्लासेस दी जा रही हैं, जिसमें आपका कोई भी पॉइंट छोड़ा नहीं जा रहा है। अगर आप केयरफुली इन वीडियोस को देखेंगे तो फिर आपको Computer Basic में कोई भी प्रॉब्लम नहीं रह जाएगी, मीन्स आपको कंप्लीट नॉलेज हो जाएगा। आज का टॉपिक मेरा है WordPad. WordPad में हम स्टार्टिंग से देखेंगे, ओपन करने से लेकर के फाइल नेम, फाइल एक्सटेंशन क्या है, पार्ट ऑफ विंडो क्या है, WordPad में हम क्या करते हैं, उसकी एडवांटेज क्या है, वो सारी चीज़ें हम आज देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम WordPad को ओपन करना सीखते हैं, because मेरा कमिटमेंट है कि मैं आप लोगों को डीपली हर चीज़ बताऊंगा। तो यदि आप बिगनर हैं तो आपको सबसे पहले जानना जरूरी होगा कि आप WordPad को ओपन कहाँ से करेंगे। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगती है तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो चलिए देखते हैं WordPad को हम कहाँ से ओपन करते हैं। WordPad का एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, हम किसी भी कंप्यूटर में, चाहे वो डेस्कटॉप हो, लैपटॉप हो, हम उसको कहाँ से प्राप्त करते हैं। तो हम चलते हैं यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करते हैं, जो विंडो बटन है यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और आप देख पा रहे हैं आपका स्क्रॉल बार है जिससे हम एलिवेटर को नीचे ले जाते हैं, because हमें जाना कहाँ है, विंडोज एक्सेसरीज पर। यहाँ हम क्लिक करते हैं, विंडोज एक्सेसरीज के अंतर्गत देखें लास्ट में आपका एक एप्लीकेशन है जिसे हम WordPad कहते हैं। इसमें हमने आप लोगों को नोटपैड, पेंट, पेंट थ्री डी ये कंप्लीट आपको बता दिया है। पेंट के अंतर्गत ही मैंने पेंट थ्री डी भी पढ़ा दिया है। अगर जिसको भी वर्क करना है और पेंट थ्री डी के बारे में उनको नॉलेज नहीं है तो बैक में आप जा करके मेरी लास्ट वीडियो देख सकते हैं। हम देखेंगे WordPad, तो ये एग्जैक्ट लोकेशन है किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में, चाहे वो डेस्कटॉप हो, लैपटॉप हो, पाम टॉप हो, यदि उसमें विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है तो विंडोज एक्सेसरीज में जा करके हम WordPad को ओपन करते हैं। यहाँ हम क्लिक करेंगे और WordPad की विंडो आपके सामने प्रेजेंट हो जाएगी।
तो आप देख पा रहे हैं WordPad एप्लीकेशन ओपन होकर के आ गया है। सबसे पहले हम जानेंगे WordPad का फाइल नेम क्या है। आप देख पा रहे हैं टाइटल पर यहाँ डॉक्यूमेंट लिख करके आ रहा है, तो WordPad को हम डॉक्यूमेंट भी कहते हैं, मीन्स इसका फाइल नेम डॉक्यूमेंट भी है। इसे रिच टेक्स्ट डॉक्यूमेंट भी या रिच टेक्स्ट फॉर्मेट भी कहते हैं। इसका फाइल एक्सटेंशन होता है डॉट आर टी एफ, और कुछ भी मैं आपको इंडिकेट करूंगा तो इस पॉइंटर के माध्यम से करूंगा। तो डॉट आर टी एफ इसका फाइल एक्सटेंशन है एंड फाइल नेम है रिच टेक्स्ट डॉक्यूमेंट या फिर हम इसको कहते हैं डॉक्यूमेंट। तो ये है इसका file name, file name document या रिच टेक्स्ट डॉक्यूमेंट या रिच टेक्स्ट फॉर्मेट हम कह सकते हैं, जिसे सेव एज टाइप भी कहा जाता है। इसका फाइल नेम डॉक्यूमेंट है और फाइल एक्सटेंशन होता है dot R T F. R T F means हो गया R for rich, T for text, F for format. तो rich text format save as type होता है और फाइल नेम आपका डॉक्यूमेंट या रिच टेक्स्ट डॉक्यूमेंट हम कह सकते हैं। अब हम थोड़ा सा पार्ट ऑफ विंडो देखेंगे WordPad का। आप देख पा रहे हैं सबसे ऊपर एक पट्टी है जिस पर आपको कॉर्नर पे एक आइकन दिख रहा है जो WordPad एप्लीकेशन का आइकन है, और यहाँ एक टूल आपको दिख रहा है टूल बार, जिसे हम क्विक एक्सेस टूल बार बोलते हैं। और इधर आपको डॉक्यूमेंट लिखा मिल रहा है और WordPad मीन्स ये आपके एप्लीकेशन का शीर्षक है, टाइटल है, और ये पूरी पट्टी को हम टाइटल बार कहते हैं। तो टाइटल बार के लेफ्ट कॉर्नर पर कंट्रोल मेनू बॉक्स होता है और राइट कॉर्नर पे कंट्रोल टूल्स होते हैं, तथा टाइटल बार पर ही एप्लीकेशन का टाइटल शो करता है या फाइल नेम और आपके एप्लीकेशन का नेम शो करता है। इसे कंट्रोल मेनू बॉक्स क्यों हम कहते हैं, बिकॉज यहाँ पर क्लिक करते ही कंट्रोल टूल्स आ जाते हैं, जिसके द्वारा हम अपने विंडो पर कमांड कर सकते हैं स्मार्ट तरीके से। अपने कीबोर्ड से हम उसको रिस्टोर, मैक्सिमाइज, मिनिमाइज, रिसाइज करना, मूव करना, क्लोज करना, ये सारा काम हम कीबोर्ड के माध्यम से कंट्रोल मेनू बॉक्स की मदद से कर सकते हैं। और माउस तो हर जगह आप ले जा सकते हैं, माउस के द्वारा सारा काम कर सकते हैं, ड्रैगिंग वगैरह सब माउस से कर सकते हैं। तो माउस तो कहीं भी जा सकता है, चाहे कंट्रोल मेनू बॉक्स को ओपन करना हो या फिर आपके कंट्रोल टूल्स का यूज़ करना हो। तो ये आपका सबसे ऊपर एक पट्टी है जिसे हम टाइटल बार कहते हैं। जस्ट नीचे आएंगे, ये आपका मेनू बार है, और मेनू बार का जब हम मेनू पर क्लिक करते हैं तो एक ड्रॉप डाउन लिस्ट आती है। देखिए ये फाइल मेन्यू है, और अगर हम होम पर क्लिक करते हैं तो होम के से रिलेटेड ये रिबन आ जाता है। इसे हम रिबन कहते हैं। देखिए व्यू का रिबन है और होम का रिबन है, तो इससे हम पूरे को रिबन भी कह सकते हैं। अगर इसको आप डिवाइड करना चाहते हैं तो ये आपका मेनू बार है और ये उसके जो टूल्स हैं जिस पट्टिका में आते हैं उसको हम रिबन कहते हैं। आप देख पा रहे हैं फाइल, होम, व्यू और लास्ट टाइम में आपका हेल्प है।
बिकॉज हमने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि मेनू बार को पहचानने का एक सिंपल सा तरीका है, स्टार्टिंग में फाइल और लास्ट में हेल्प होता है, बीच के ऑप्शंस चेंज होते रहते हैं। बिकॉज उसमें जैसे आप एडवांस एप्लीकेशंस पढ़ते जाएंगे फीचर्स बढ़ते जाएंगे उसमें। तो ये आपका मेन्यू बार हो गया, सबसे ऊपर टाइटल बार, टाइटल बार के नीचे मेन्यू बार को हम रिबन भी कह सकते हैं, और रिबन के टॉप में आपका होता है क्विक एक्सेस टूल बार, जिसको हम यहीं राइट क्लिक करें और quick access tool bar below the ribbon, ribbon के नीचे भी ला सकते हैं। ये आपका क्विक एक्सेस टूल बार है। तो सबसे ऊपर टाइटल बार हो गया, इसके बाद आपका मेन्यू बार, मेन्यू का रिबन है आपका, इसको हम रिबन कह सकते हैं। और रिबन में आप देख पा रहे हैं अलग अलग एक लाइन के माध्यम से अलग अलग टैब डिवाइड कर दिया गया है। मीन्स क्लिपबोर्ड के अंतर्गत ये ऑप्शंस हैं, फॉन्ट से रिलेटेड ये ऑप्शंस हैं। आपको बहुत ही सरल ढंग से इसमें व्यक्त किया गया है जिससे आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन ना हो। मीन्स जो टैब जिसके लिए है उस नेम से उसको व्यक्त किया गया है। पैराग्राफ के लिए है तो पैराग्राफ टैब हो गया। इंसर्ट कुछ भी प्रेजेंट करना है, लाना आपको अपने पेपर, अपने पेज पर, अपनी फाइल में कुछ भी प्रेजेंट करना है, डॉक्यूमेंट में कुछ भी नया करना है, इंसर्ट करना है तो आप इंसर्ट टैब के माध्यम से कर सकते हैं। कुछ भी एडिटिंग वर्क करना है तो एडिट एडिटिंग टैब के माध्यम से कर सकते हैं। ऐसे ही व्यू में हम जाते हैं, जूम टैब है, शो और हाइड टैब है, एंड सेटिंग टैब्स है। तो कुछ भी हम करना चाहते हैं तो इन टैब्स के अंतर्गत जो ऑप्शंस हैं उनके माध्यम से हम कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका रिबन और ये आपका क्विक एक्सेस टूल बार है। पिछली क्लासेस में हमने आपको बताया था कि क्विक एक्सेस टूल बार को हम यहाँ से कस्टमाइज भी कर सकते हैं और यहाँ से हम चाहें तो रिबन को भी हटा सकते हैं, मिनिमाइज द रिबन, जिसका शॉर्टकट कंट्रोल प्लस एफ वन होता है, जिसके माध्यम से हम एब्सेंट एंड प्रेजेंट कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं नीचे एक पट्टी है जिसे हम रूलर कहते हैं। मेज़र करने के लिए अपने पेज में आप या अपनी फाइल के पैराग्राफ की सेटिंग करना चाहते हैं, टैब सेटिंग देना चाहते हैं, रैपिंग वगैरह सेट करना चाहते हैं, तो रूलर बहुत ही मदद करता है। इस रूलर के द्वारा हम अपने फाइल के मैटर्स को, जो भी डॉक्यूमेंट हम क्रिएट कर रहे हैं उसको हम मेज़र कर सकते हैं। इसके बाद आप देख पा रहे हैं ये है आपका मेन वर्क एरिया, जिसे आप अपनी फाइल भी बोलते हैं, वर्क एरिया बोलते हैं, डॉक्यूमेंट भी कह सकते हैं। तो जो पेपर आपके पास, जो पेज अवेलेबल है, यही आपका वर्क एरिया है, इसी पर आपको कार्य करना है इन मेनूज की मदद से, इन ऑप्शंस की मदद से। ये आपका एक पॉइंट दिख रहा है आपको, जिसे हम इंसर्शन पॉइंट या ब्लिंकिंग पॉइंट कहते हैं। ये आप इसका एग्जैक्ट पोजिशनिंग होता है लेफ्ट टॉप कॉर्नर, पेज के लेफ्ट टॉप कॉर्नर पर आपको ये मिलता है। इस पॉइंटर के माध्यम से हम आपको सारी चीज़ें बता रहे हैं और ये जो मूव कर रहा है, जब तक एरो का सिंबल बना हुआ तब हम पॉइंटर कहते हैं और इसे हम कर्सर कहते हैं। नीचे एक पट्टी है जो कि आप यहाँ जूम स्लाइडर के माध्यम से जान सकते हैं, जहाँ पर जूम स्लाइडर अवेलेबल है। वो एक पट्टिका है जिसको हम स्टेटस बार कहते हैं। मिनिमम जूम है टेन परसेंट एंड मैक्सिमम जूम है फाइव हंड्रेड।
सबसे नीचे एक पट्टी होती है जो कि आपको डेस्कटॉप से ही मिलता है। इस पट्टी को हम टास्क बार कहते हैं, जैसा कि पीछे की सारी विंडोज़ में मैंने इसको आपको बताया हुआ है। तो यह है आपका पार्ट ऑफ विंडो। यहाँ स्क्रॉल बार भी होते हैं बट अभी अवेलेबल नहीं है बिकॉज अभी हमने कोई भी वर्क नहीं किया है। जो राइट साइड में स्क्रॉल बार मिलेगा उसको हम वर्टिकल स्क्रॉल बार कहेंगे, और जो आपको स्टेटस बार के ऊपर दिखेगा स्क्रॉल बार उसको हम हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार कहेंगे। और स्क्रॉल बार में एक पट्टी आ जाती है जिसे एलिवेटर कहा जाता है, जिससे हम एलिवेट करके अपने हिडन टेक्स्ट को देख सकते हैं। जब हम वर्ड रैप का यूज़ करेंगे और हमारे टेक्स्ट हिडन होंगे तो उनको हम यहाँ से एलिवेटर्स के माध्यम से मूव करके देख पाएंगे। तो आपने WordPad का पार्ट ऑफ विंडो जाना। अब हम चलते हैं, देखते हैं फाइल क्या है। फाइल को जानने से पहले हम क्विक एक्सेस टूल बार के बारे में एक बार फिर से बता दें। यहाँ से कोई भी काम हम बहुत ही जल्दी कर सकते हैं। जैसे सेव करना है तो डायरेक्ट हम सेव पर क्लिक करेंगे तो सेव का डायलॉग बॉक्स आपके सामने प्रेजेंट हो जाएगा और यहाँ से हम फाइल को सेव कर सकते हैं। यहाँ से जो भी वर्क हमने किया है, जैसे हमने यहाँ कुछ भी लिख दिया तो इसको हम थोड़ा सा ग्रो कर लेते हैं फॉन्ट को यहाँ से। जैसे हमने कुछ भी लिखा और उसको हम अंडू करके एब्सेंट, जो ग्रोइंग वर्क किया हमने, जितने भी मूवमेंट्स हम करते हैं, जितने भी वर्क हम करते जाते हैं, वो अंडू से हम उसको हटा सकते हैं, उसके एक एक स्टेप के बैक जा सकते हैं। स्टेप बैक जाना है तो अंडू करते हैं, स्टेप फॉरवर्ड आना है तो हम रेडू करते हैं। इस तरह से आप अंडू का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसी तरीके से आप रेडू को यूज़ कर सकते हैं। तो यह आपका अंडू रेडू है। सेव करना चाहते हैं, जैसा अभी मैंने कुछ ज़्यादा इस फाइल में लिखा नहीं, इसमें थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं और फॉन्ट को हम थोड़ा सा ग्रो कर लेते हैं। और ये हमारे इंस्टीट्यूशन का नेम है कीर्ति कंप्यूटर इंस्टीट्यूट। सेव पर क्लिक करते हैं और अपनी फ़ाइल को सेव कर लेते हैं। यहाँ से आप देख पा रहे हैं फाइल का लोकेशन है जहाँ पर हमारी फ़ाइल सेव होगी और यहाँ पर फाइल नेम, अभी हमने कोई फाइल नेम नहीं दिया है तो जो आपके WordPad का फाइल नेम है डॉक्यूमेंट, वो आपको यहाँ पर शो कर रहा है। और ये सेव एज टाइप है, मीन्स जो मेरी फाइल सेव होगी वो किस प्रकार में सेव होगी, तो रिच टेक्स्ट फॉर्मेट में सेव होगी, मीन्स WordPad के एक्सटेंशंस में सेव होगी। तो यहाँ पर हम नेम दे देते हैं कीर्ति कंप्यूटर, हमने फाइल नेम दे दिया और हमने इसको सेव कर दिया। हमारी फाइल आप देख पा रहे हैं फाइल नेम चेंज हो गया, कीर्ति कंप्यूटर नाम से आ गया। जहाँ पर अभी डॉक्यूमेंट शो कर रहा था वहाँ पर कीर्ति कंप्यूटर लिख करके आ गया, बिकॉज मेरी इस फाइल को नेम मिल गया एक नया नाम कीर्ति कंप्यूटर के नाम से। अब हम चलते हैं, देखते हैं फाइल। आई होप आपको क्विक एक्सेस टूल बार समझ में आया होगा और इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, हम उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यहाँ से ऑप्शंस को बढ़ा सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। ओपन से हमसे ओपन करने का काम करते हैं जो फाइलें मेरी सेव्ड हैं। अब हम चलते हैं फाइल मेनू को देख लेते हैं। फाइल पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ आपको मैं बता दूं कि जितने भी ऑप्शंस हैं वो फाइल से रिलेटेड हैं, मीन्स किसी भी ऑप्शन के साथ हम फाइल नेम यूज कर सकते हैं। New file, open file, save file, save as file, print file, File page setup, file setup या फाइल पेज सेटअप भी कह सकते हैं। सेंड मेल फाइल, यहाँ से About WordPad के बारे में हम जानकारी ले सकते हैं और यहाँ से हम एग्जिट करेंगे। और ये रिसेंट्स फाइलें होती हैं जो इसमें लेटेस्ट फाइलें बनी हुई हैं। यूज्ड फाइलें जो हैं, जैसे जैसे आप नई फाइल को यूज़ करते जाते हैं तो ये काउंट बढ़ता चला जाता है। तो यहाँ से आपकी जो यूज्ड फाइलें हैं वो यहाँ पर शो करती हैं। चलिए हम देखते हैं न्यू। जैसा कि आप जान रहे हैं अभी मैंने फाइल को अपने सेव किया हुआ है कीर्ति कंप्यूटर नेम से, तो यहाँ पर हम न्यू कर देंगे तो डायरेक्टली आपकी फाइल क्लोज हो जाएगी। मीन्स यदि फाइल सेव ना होती तो यहाँ पर एक अलर्ट, एक आपके पास एक अलर्ट आता जिसमें पूछता है कि अपनी फाइल को आप सुरक्षित करना चाहते हैं या सुरक्षित करना चाहते हैं तो सेव पर क्लिक करें, नहीं करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं डोंट सेव करें। अगर इस पर काम करना है तो आप कैंसिल करें। जैसे अभी आप देखें हमने यहाँ कुछ भी डाला और यहाँ अगर हम न्यू करने जाते हैं तो जस्ट आपके पास एक आपके पास एक अलर्ट आता है जिसमें पूछ रहा है do you want to save change to document, क्या आप अपने डॉक्यूमेंट को सेव करना चाहते हैं। तो आप यहाँ पर जाइए, सेव पर क्लिक कर दीजिए तो सेव का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। डोंट सेव कर देंगे तो बंद हो जाएगा और कैंसिल कर देंगे तो फिर हम यहीं आ जाएंगे। तो हमें इसको बंद करके एक नई फाइल लेनी है तो न्यू पर जाएंगे और डोंट सेव कर देंगे, नई फाइल आ जाएगी। अगला ऑप्शन क्या है इसमें आपका ओपन। ओपन से हम फाइल को ओपन करते हैं। यदि हमें इन्हीं फाइलों में से कोई फाइल चाहिए तो हम डायरेक्टली यहाँ से फाइल को ओपन कर सकते हैं। ये फाइल हमारे सामने ओपन होकर के आ गई। लेकिन अगर हमें अदर फाइल ओपन करना है तो ओपन पर हम क्लिक करेंगे और ओपन का डायलॉग बॉक्स आएगा। हम अपनी फाइल को यहाँ से सर्च करते हैं, लोकेशन पर जा करके यहाँ से हम सर्च कर सकते हैं। जो भी फाइल मेरी सेव्ड है वो यहाँ हमको मिलेगी। कोई भी फाइल जैसे हमारा ये है KCI YouTube करके हम क्लिक करेंगे और यहाँ से ओपन कर लेंगे तो हमारी एक फ़ाइल जो WordPad पे बनी हुई फ़ाइल है। हम WordPad की फ़ाइल की पहचान कैसे करते हैं, जैसे हमने यहाँ से ओपन करा हुआ था और यहाँ ओपन डायलॉग बॉक्स आया था आपके पास, तो जो आपके WordPad की फाइल है, बिकॉज WordPad की ही जो RTF फाइल है वही दिखेंगी। यहाँ MS Word की भी फाइलें दिख रही हैं बिकॉज उसका भी फाइल नेम डॉक्यूमेंट ही होता है। उसको वर्ड डॉक्यूमेंट बोलते हैं, इसको रिच टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बोलते हैं। बस इतना सा अंतर है। आप देखें जो WordPad की फाइल होगी उसमें रिच टेक्स्ट डॉक्यूमेंट लिख करके आएगा और जो MS Word की फाइल होंगी वहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड डॉक्यूमेंट लिख करके आएगा। तो यहाँ से हम अपनी फाइल को ओपन कर सकते हैं। मीन्स फाइल में न्यू से हम नई फाइल लाते हैं, ओपन से अपनी सेव्ड फाइलों को हम ओपन कर सकते हैं जो पहले से एग्जिट्स हैं आपके डॉक्यूमेंट में। यहाँ से जाते हैं, सेव करते हैं, तो जो सेव्ड फाइल है उसको हम सेव पर क्लिक करके सेव नहीं कर पाएंगे, मीन्स उसमें डायलॉग बॉक्स आपके सामने नहीं आएगा। यदि हम इसमें कुछ भी बढ़ाते हैं और सेव पर क्लिक करते हैं तो वो मैटर उसमें ऐड हो जाएगा। इसलिए ऐसा नहीं है कि हमने एक बार सेव कर लिया तो अब जो भी लिखेंगे सब सेव हो जाएगा। वो तब तक सेव नहीं होगा जो बाद में आप लिख रहे हैं सेव करने के बाद, जब तक आप सेव पर क्लिक ना करेंगे या कंट्रोल प्लस एस नहीं यूज़ करेंगे। मीन्स शॉर्टकट से चाहे आप करिए और चाहे डायरेक्टली आप इस सेव पर क्लिक कर दीजिए।
तो यहाँ से हम फाइल को सेव कर लेते हैं। सेव एज ऑप्शन के माध्यम से हम अपनी फाइल को दोबारा सेव करते हैं, चाहे हम लोकेशन चेंज करें, एक्सटेंशन चेंज करें, फाइल फॉर्मेट बदल करके सेव करें, यहाँ से हम सेव कर सकते हैं दोबारा। अगर हमें फाइल फॉर्मेट चेंज करके करना है, जैसे इसको हम नोटपैड के फॉर्मेट में टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में सेव करना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम प्लेन टेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर हम केवल के सी आई टेक्स्ट कर देंगे तो आ जाएगा। हम इसको यहाँ से मिटा दे रहे हैं, के सी आई टेक्स्ट कर दिया हमने, टेक्स्ट, तो ये के सी आई टेक्स्ट फॉर्मेट में हो जाएगा। इसको हम यहाँ से सेव कर देते हैं के सी आई टेक्स्ट, और ये आपका फॉर्मेट चेंज हो जाएगा। अब हम यहाँ क्या करते हैं, हम न्यू कर लेते हैं और यहीं जाते हैं हम। अगर के सी आई टेक्स्ट फाइल को खोलते हैं तो आप देख पा रहे हैं ये नोटपैड के फॉर्मेट में आ गया, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट में आ गया। तो यहाँ से हम फाइल का फॉर्मेट चेंज करके सेव कर सकते हैं। फिर हम आ जाते हैं प्रिंट। यदि हमें अपनी फाइल को जो हमने मैटर लिखा हुआ है या हमने कुछ भी डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है, फाइल पर अपने कुछ भी लिखा है, उसको हमें प्रिंट करना है, तो यहाँ पर हम डायरेक्ट प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो डायलॉग बॉक्स आएगा और फाइल प्रिंट के लिए फिर आपको देना होगा। क्विक प्रिंट करेंगे तो बिना किसी फॉर्मेट, जैसा भी फॉर्मेट लगा होगा, जो डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट लगा है, डायरेक्ट उस पर प्रिंट दे देगा। और सिस्टम कहता है, मेथड है कि पहले आपको जो प्रिंट करना उसको आप पहले देखें प्रिंट आएगा कैसे, इसके लिए प्रीव्यू होता है। तो यहाँ क्लिक करते ही प्रीव्यू मिल जाएगा आपको। अभी आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपको लैंडस्केप फॉर्मेट में दिख रहा है, मतलब इसका विड्थ ज़्यादा है पेज का और हाइट कम है। तो हम यहाँ पेज सेटअप पर जाएँ और इसका ओरिएंटेशन हम पोर्ट्रेट कर सकते हैं। पेज सेटअप अभी आगे मिलेगा आपको, सेम यही आपको डायलॉग मिलेगा आगे। तो यहाँ से हम पेज की सेटिंग, यहाँ पर हम पेज का साइज चुनते हैं, जिस टाइप का हमें पेज चाहिए होगा। सोर्स यहाँ डिफ़ॉल्ट सेट है, जो प्रिंटर होगा वो डिफ़ॉल्ट लगा होगा। ओरिएंटेशन आपने देखा, अगर हमें टाल वाइज बोलते हैं जिसमें हाइट ज़्यादा होती है, और लैंडस्केप या जिसको हम वाइड बोलते हैं जिसमें विड्थ ज़्यादा होती है। जिस पेज की विड्थ ज़्यादा होती है और हाइट कम होता है वो आपका लैंडस्केप होता है। जिस पेज का हाइट ज़्यादा होता है विड्थ कम होता है वो आपका पोर्ट्रेट होता है। ये मार्जिन्स हैं जिसकी यूनिट इंचेस में है, तो लेफ्ट राइट का हम सेटिंग यहाँ से कर ले सकते हैं। ये आपका प्रिंट पेज नंबर यहाँ पर डिफॉल्ट तरीके पेज नंबर प्रिंट होकर के आएगा। ओके कर लेते हैं तो ये आपका पेज सेटअप हो गया, जो कि हम यहाँ से क्लोज करके आ जाते हैं। इस तरह से हम प्रिंट पर फिर से आएंगे और हमने पेज सेटअप देख लिया। अब हमें डायलॉग प्रिंट डायलॉग लाने की कोई ज़रूरत नहीं। हम यहाँ डायलॉग से आएँ, यहाँ पर कॉपीज़ का नंबर सेट करें, पेज रेंज दें, अगर एक से ज़्यादा पेजेस हमें निकालना है तो पेज रेंज देंगे, और नहीं तो हम डायरेक्टली प्रिंट कर लें। अगर हमें कोई एक्स्ट्रा सेटिंग यहाँ पर नहीं करनी है तो हम डायरेक्ट यहाँ चले जाएँ फाइल में और प्रिंट में क्विक प्रिंट कर देंगे तो फाइल डायरेक्ट प्रिंट के लिए चली जाएगी। यदि आपके पास प्रिंटर लगा हुआ है, देखिए प्रिंट में दिखा रहा है यहाँ पर, और यहाँ एक आपका प्रीव्यू आ गया। बिकॉज अगर आपके सिस्टम में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल्ड है तो वन नोट करके एक एप्लीकेशन होता है इसमें, जिसमें आपके पेजेस का प्रीव्यू शो करता है। देखिए प्रीव्यू आपका जैसा जैसे प्रिंट होना है वो आपका यहाँ पर प्रीव्यू आ गया। तो यहाँ से इसको हम हटा देते हैं।
तो ये हो गया आपका प्रिंट। यहाँ से प्रिंट में जा करके आप देख पा रहे हैं, यहाँ से हम प्रिंट करेंगे, डायलॉग बॉक्स आएगा, वहाँ सेटिंग करके हम प्रिंट करेंगे। यहाँ से जैसी भी सेटिंग लगी होगी डायरेक्ट प्रिंट हो जाएगा और यहाँ से प्रिंट का हम प्रीव्यू ले सकते हैं। हम आ जाते हैं पेज सेटअप। अपने फाइल का हम सेटअप करना चाहते हैं, पेज सेटअप पर क्लिक करेंगे। अभी मैंने आप लोगों को इसके बारे में बताया, ये पेज का प्रीव्यू आ रहा है। यहाँ हम पेपर की साइज़ चुनते हैं। यहाँ आपका जो डिफ़ॉल्ट रिसोर्स में सेलेक्टेड है, जहाँ से प्रिंट होना है, प्रिंटर का सिलेक्शन होता है यहाँ पर। ये है आपका ओरिएंटेशन, पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप। यहाँ से हम अपने पेज का व्यू चेंज कर सकते हैं, मीन्स पोर्ट्रेट कर सकते हैं या लैंडस्केप कर सकते हैं। ओरिएंटेशन को हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। मार्जिन्स में देखिए इंचेस में है यूनिट इसकी, और लेफ्ट राइट जितना भी आपको स्पेस देना हो वो आप यहाँ से सेट करेंगे। जैसे कि अभी हम यहाँ जाएं और लेफ्ट में अगर हमें 0.5 करना है तो हम यहाँ पर 0.5 कर लेते हैं। राइट में हमें 0.5 ही करना है, हम यहाँ पर 0.5 कर लेते हैं। और टॉप में हम कर देते हैं 75 और 0.75 और बॉटम में हम कर देते हैं डायरेक्टली वन, वन इंचेस। ये हमने पेज सेटअप कर लिया, आप देख पा रहे हैं व्यू में उसी तरीके से दिखा रहा है और यहाँ से हम ओके कर जाते हैं। पेज की सेटिंग हो गई। अब हम चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं, चाहे तो हम क्विक प्रिंट कर लें या फिर प्रीव्यू देख करके तब प्रिंट करें, जिस तरह से हम करना चाहते हैं उस तरह से हम कर सकते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे सेंड ईमेल। यदि हमें मेल भेजना है, ये अपनी फाइल को मेल करना है तो यहाँ से हम मेल कर सकते हैं। नेट कनेक्शन होना चाहिए और सर्वर मेल यहाँ से क्लिक करने के बाद एम एस आउटलुक के माध्यम से आपका मेल होस्ट खुलेगा और वहाँ पर आपको मेल एड्रेस डालना पड़ेगा और आप अपने फाइल को मेल कर सकते हैं। About WordPad, यहाँ से WordPad के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। WordPad किस ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत चल रहा है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि WordPad जो है, जैसे नोटपैड, पेंट, WordPad, ये ऐसे बेसिक एप्लीकेशंस हैं जो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंतर्गत के एप्लीकेशन हैं। जैसे एम एस ऑफिस वगैरह पढ़ेंगे आप तो एक अलग पैकेज है, वो एक अलग एप्लीकेशन है, माइक एम एस ऑफिस के नाम से उसको हम कहते हैं, जिसमें वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, एक्सेस, ये सारी चीज़ें हम जानते हैं। वैसे आपका जो ये notepad, paint, WordPad, paint three D, calculator, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, वो सब आपके एक्सेसरीज़ के अंतर्गत आते हैं। और वो एक्सेसरीज़ किसका होता है, आपके विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का। तो यहाँ से हम उसके बारे में जान सकते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, वर्जन क्या है, विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया है तो विंडोज माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ लिख करके आ रहा है, वर्जन्स लिख के आ रहा है, कॉपीराइट कब किया गया, ये सारी चीज़ें बताता है और लाइसेंस वगैरह के बारे में बताता है। तो यहाँ से हम ओके कर लेते हैं।
फाइल में हम आते हैं, एग्जिट करेंगे। एग्जिट करेंगे तो हम इस एप्लीकेशन से बाहर हो जाएंगे। तो आज की क्लास में बस इतना। आई होप आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। हम यहाँ से बाहर आ जाते हैं और जाने से पहले एक बार मैं कहूँगा कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियोस यूज़फुल लग रही हों तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नई वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।